छठ महापर्व की शुरुआत हो चुकी है और इसी क्रम में News Hunters आपके लिए आठ वीडियो दिवाली से लेकर के छठ तक लाने का आपसे वादा किया था और इसी वादे के तहत आज हम आपको लाके दे रहे हैं एक और वीडियो। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से भारत सरकार जो अपने वेबसाइट पे अलग-अलग त्यौहार का, अलग-अलग मेला का, अलग-अलग इवेंट का जो सूची जारी करती है, उस सूची में छठ का कहीं कोई जिक्र नहीं है। दीपोत्सव का, दिवाली का, दशहरा तक का, इन सभी तरह के त्योहारों का, यहाँ तक कि जो छोटे-मोटे अलग-अलग राज्यों में त्यौहार होते हैं जो उस राज्य से बाहर कोई नहीं जानता है, उसके बारे में यहाँ पे चर्चा है। जो प्राइवेट धार्मिक संस्थाएं हैं उनके इवेंट के बारे में चर्चा है, लेकिन छठ का कहीं कोई जिक्र नहीं है और ये अपने आप में पूछे जाने की ज़रूरत है। हालांकि अगर आप इस वेबसाइट को देखिएगा, जिस वेबसाइट का नाम है utsav dot G O V dot in, जिस भी वेबसाइट में जी ओ वी लग जाता है वो गवर्नमेंट का वेबसाइट होता है। तो इस वेबसाइट पे आप जाकर के देखिएगा इस पेज को, तो इसमें आपको देखने पे ऐसा लगेगा कि इसमें तो हर तरह का इवेंट है। इसमें ज़्यादातर आपको उस तरह के इवेंट मिलेंगे जहाँ पे मेला लग रहा हो। तो छठ माई का भी तो मेला लगता है। आप बिहार में ही जाके देखिएगा, बिहार के इतिहास, हमने एक वीडियो भी बनाया है कि छठ माई के जो मेले लगते थे वो कभी बिहार में सबसे दूसरे सबसे बड़े मेला लगता था औंगारी का। आज भी देव मंदिर जो औरंगाबाद में है, वहाँ पे बहुत बड़ा मेला लगता है। लेकिन इन मेलों का भी कहीं कोई जिक्र नहीं है इस सरकार के वेबसाइट पे। कल शारदा सिन्हा जी का मृत्यु हुआ है, देहांत हुआ है, कम से कम सरकार इसी अवसर पे उस लिस्ट में छठ को भी शामिल कर देती। छठ ग्लोबल हो चुका है, छठ पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है, सिर्फ एक राज्य का नहीं है। इस वेबसाइट के ऊपर आपको ऐसे त्यौहार मिल जाएंगे जो उस राज्य से बाहर नहीं निकलते हैं। उदाहरण के लिए आप इसी 5 नवंबर को, जिस दिन छठ शुरू हो रहा है, उसी 5 नवंबर को केरल के अंदर अल्पासी उत्सव मनाया जा रहा है, उसका इसमें चर्चा है, लेकिन हमारे छठ का चर्चा नहीं है। इसी तरह से आप देखिएगा कि कर्नाटक के अंदर एक ग्वारी त्यौहार इसी अक्टूबर में मनाया गया, उसका भी इसमें लिस्ट है, में नाम है, जिसका कि कर्नाटक के बाहर कोई नाम भी नहीं जानता होगा, लेकिन हमारे छठ पूजा का नहीं कोई कहीं, कहीं कोई जिक्र नहीं है। दशहरा होता है उसका जिक्र है तब तो चलो मानते हैं, एक नहीं 10 बार जिक्र किया गया है। लेकिन मैसूर का दशहरा अलग है, बस्तर का दशहरा अलग है, इसका भी जिक्र यहाँ पे है, लेकिन हमारे छठ पूजा का कहीं कोई जिक्र नहीं है। आज तक जो प्राइवेट एजेंसी है इस्कॉन टेम्पल, उसके इस्कॉन टेम्पल के अंदर जो दीपोत्सव हो रहा है, आज तक हो रहा है, उसकी भी चर्चा है। एक दिन नहीं 5 दिन चर्चा है, 7 दिन चर्चा है। अक्षरधाम मंदिर में दीपोत्सव हो रहा है, वो आज भी चर्चा उसमें लिखा हुआ है। काशी में हो रहा है दीपोत्सव, अभी भी दिवाली खत्म हो गया लेकिन उसके बावजूद भी उसका चर्चा चल रहा है, वहाँ पे सारे लिस्ट में है नाम। लेकिन 4 दिनों का त्यौहार, 4 दिनों का ये महापर्व का एक भी दिन चर्चा नहीं है। आखिर ऐसा क्यों है? ये भी एक बड़ा सवाल है जो कि पूछा जाना चाहिए। अब इसके बाद हम दूसरा सवाल पे आते हैं। 2010 में नोटिफिकेशन जारी हुआ था कि 2011 से छठ की छुट्टी मिलेगी सतवीं दिन की। अब सवाल इसमें ये उठता है कि जब 2010 का आप देखिएगा भारत सरकार के छुट्टी के लिस्ट को, तो उसमें आपको गजटेड हॉलीडेज मिलेगा 17 और 34 मिलता है जो कि टेम्पररी होता है, यानी कि रिस्ट्रिक्टेड छुट्टियां। 2011 में एक छठ की छुट्टी बढ़ गई तो हो गया 35 रिस्ट्रिक्टेड और 17 नॉन रिस्ट्रिक्टेड यानी कि गजटेड। लेकिन जब 2025 की छुट्टी देखते हैं तो वापस उसमें आपको दिखेगा कि 17 तो गजटेड था तो अभी भी है, लेकिन रिस्ट्रिक्टेड 35 से घट के फिर 34 हो जाता है। तो आखिर ये कौन सी छुट्टी है जिसे ख़त्म किया गया पिछले सालों के दौरान? ये छुट्टी अगर आप गौर से देखिएगा तो वो सारे की सारी छुट्टियां जिसको रद्द की गई है, जो रिस्ट्रिक्टेड छुट्टियां थी जो रद्द की गई है, वो है मुस्लिम से संबंधित है। और सिर्फ एक छुट्टी रद्द नहीं की है, मुस्लिम के दो और छुट्टियों को रद्द किया, तीन छुट्टियों को ख़त्म किया गया है और उसके बदले हिंदुओं की छुट्टियों को बढ़ाया गया है। उदाहरण के लिए करवा चौथ का कहीं पे छुट्टी नहीं होता था, रिस्ट्रिक्टेड छुट्टी भी नहीं होता था। आज के डेट में करवा चौथ का रिस्ट्रिक्टेड छुट्टी दे दिया गया है। तो पहला छठ का दिया गया, दूसरा करवा चौथ का दिया गया और तीसरा जो होली में पहले एक दिन की छुट्टी होती थी अब दो दिन की होती है। पहले होली की एक रिस्ट्रिक्टेड होती थी, एक गजटेड होती थी और रिस्ट्रिक्टेड छुट्टी नहीं होती थी। अब एक रिस्ट्रिक्टेड हो गई है, एक गजटेड छुट्टी, यानी कि दो छुट्टियां मिलती है होली के अंदर। यानी कि तीन हिंदू त्योहारों की छुट्टियां बढ़ी है पिछले एक दशक के दौरान और उसके बदले तीन मुस्लिम के त्योहारों की छुट्टी खत्म की गई है। ये तीन त्यौहार कौन से हैं? ईद उल फितर और जो हज़रत मोहम्मद साहब का जो बर्थडे है वो, और जमाल उल विदा, इनको ख़त्म किया गया है। जिसे आप ख़त्म कर रहे हैं कर रहे हैं, हमें कोई बुरे उस पर उसकी एक अलग राजनीति है। लेकिन जिन छुट्टियों को ऐड किया जा रहा है, क्या कहते हैं कि छठ महापर्व जो है वो पर्व नहीं महापर्व है। हिंदुस्तान के चार प्रमुख राज्यों में पूरी तरह से मनाया जाता है। हिंदुस्तान का शायद ही कोई कोना होगा जिस कोने में छठ के बारे में लोग जानते नहीं होंगे। दुनिया में लोग जानने लगे हैं इस पर्व के बारे में। और सबसे बड़ी चीज़ है, आज ही का न्यूज़ है, कल का न्यूज़ है, एक संस्था है इंटेक, यहीं पटना का, पटना में भी है और भी देश के अलग हिस्सों में है। इंटेक ने प्रयास शुरू कर दिया है कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज होता है उसमें छठ पूजा को शामिल किया जाए, क्योंकि ये इकोलॉजिकल है, ये इको फ्रेंडली है, पर्यावरण से सर्वाधिक करीबी का त्यौहार है ये। और उसके बावजूद भारत सरकार इसे गजटेड छुट्टी डिक्लेयर करने के लिए तैयार नहीं है।
हमारा प्रयास ये है कि हमें कम से कम मांग करनी चाहिए कि ये गजटेड छुट्टी के रूप में दिया जाए और जिस तरह से होली में और दिवाली में दो दो दिन की छुट्टी होती थी, हमारे छठ पूजा में भी होली दो दो दिन की छुट्टी दिया जाए। आप बने रहिए News Hunters के साथ, हम ऐसी जानकारियाँ छठ से रिलेटेड और भी आपको देंगे। नमस्कार।